राधे राधे मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज मैं लाई हूँ आपके लिए मूंग दाल और पालक की रेसिपी। खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और हेल्दी तो है ही हमारी हेल्थ के लिए। तो ये मैंने ली है छिलका दाल मूंग की, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, लेकिन अगर आपको पसंद नहीं है तो आप मूंग की धुली दाल भी ले सकते हैं। मैंने आधा कटोरी दाल ली है और इसको आधा घंटे के लिए भिगो कर रख दिया। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कम या ज़्यादा ले लें। अब इसको रख देंगे उबलने के लिए दाल को गैस पर, और इसमें हम जो झाग आएंगे उन्हें हटा देंगे, क्योंकि ये बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते हैं हमारी हेल्थ के लिए। तो आप इन्हें ज़रूर से हटाएं जब भी दाल बनाएं या छोला राजमा इस टाइप की चीज़ें बनाएं। तो इसको हटाने के बाद फिर अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक और हल्दी, और एक डालेंगे काली इलायची और एक तेज़ पत्ता। इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा हो जाएगा हमारी दाल का और खाने बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो ऐसे करके हम इसको डालकर इसमें थोड़ा सा नमक और हल्दी भी ऐड कर देंगे और इसको रख देंगे हम। आप अपने कुकर और पानी का हिसाब देख लें, एक सीटी में ही बन जाती है वैसे तो भिगोने के बाद दाल, तो आप देख लें। और अगर आपको रेसिपी पसंद आए, आपके लिए यूज़फुल रहे, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो ये हमने लगवा ली एक सीटी, देखिए बन चुकी है हमारी दाल। अब इसमें से हम निकाल देंगे वो तेज़ पत्ता और काली इलायची, उसको अलग हटा देंगे। और एक ले लेंगे हम कढ़ाई, उसमें डाल देंगे हम तेल। आप घी में चाहें तो घी में बना सकते हैं। हींग और जीरा डालने के बाद इसमें थोड़ा सा लहसुन और अदरक डाल दिया मैंने कद्दूकस करके बारीक वाला। अगर आप चाहें काट कर तो काट कर भी डाल सकते हैं, अगर आपको कटा हुआ पसंद हो तो। मेरे घर में कटा हुआ पसंद नहीं करते, इसलिए मैंने इसको बारीक वाले कद्दूकस में से घिस लिया है। अब इसमें डाल देंगे हम प्याज, और प्याज हल्का सा गुलाबी हो जाएंगी उसके बाद इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। कई लोग प्यूरी डालते हैं टमाटर की, अपना अपना चॉइस है, लेकिन टमाटर डालते हैं मुंह में आता है तो अच्छा लगता है। तो आपको अगर नहीं है पसंद टमाटर ऐसे खाना तो आप प्यूरी बना सकते हैं। तो अब इसमें डाल देंगे हम हरी मिर्च। मैंने चार हरी मिर्च ली हैं। आप इसमें अपने तीखेपन के हिसाब से जितना तीखा पसंद करते हो ऐड कर लें, और कम या ज़्यादा कर सकते हैं, और लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं इसमें। अब हम ले लेंगे पालक। मैंने इसको अच्छे से धुलकर साफ़ कर कर फिर काट लिया है बारीक बारीक। तो आप कोशिश करें इसमें जो डंडी होती है छोटी छोटी वो ना लें, पत्ता ही लें, तो हमारा बहुत अच्छा फिर बनता है ये दाल पालक। कुछ लोग इसको क्या करते हैं, ग्राइंड भी कर लेते हैं। अगर आपको ऐसे नहीं पसंद तो आप चाहें तो इसे ग्राइंड भी कर सकते हैं। थोड़ा सा पहले आप गर्म पानी में इसको रख दें थोड़ी देर के लिए, बस वो थोड़ा सा हमारा हो जाएगा सॉफ्ट पालक, और बस उसको आप ग्राइंड कर लें, तब यूज़ कर लें आप। और अगर आप पत्ता है आपके पास सॉफ्ट सॉफ्ट तो आप उसको ऐसे डायरेक्ट भी डाल सकते हैं ताकि वो थोड़ा भुन जाए, उसका टेस्ट भी बढ़ जाएगा इससे। हलवाई लोग भी ऐसे ही करते हैं, उनकी सब्ज़ी में इसलिए तो तेल होता है, उनका समय बचता है, तेल में सब्ज़ी जल्दी पक जाती है।
तो उससे टेस्ट भी आता है और उनका समय भी बचता है। तो इसमें अपने बेसिक से मसाले डाल देंगे, हल्दी, धनिया। दाल में भी हम नमक डाल चुके हैं तो इसलिए नमक ध्यान से डालें। हम डाल चुके हैं टमाटर में वैसे नमक तो मैं थोड़ी सी डालूँगी कश्मीरी मिर्च पाउडर, ये ज़्यादा तीखी नहीं होती है। इससे थोड़ा हमारा तीखापन बढ़ जाएगा। इसमें हरी मिर्ची ऐड की थी मैंने, लाल मिर्च पाउडर नहीं डाला है। अब इन्हें हम सबको कर लेंगे अच्छे से मिक्स और इसे हम पकने देंगे पाँच से सात मिनट तक। इसमें से जो भी मॉइस्चर रिलीज़ होगा, पानी रिलीज़ होगा, इसमें ही पकता रहेगा पालक, सारा अच्छे से भुन जाएगा और इसका टेस्ट भी बढ़ जाएगा। खाने बहुत ही टेस्टी लगती है रेसिपी। आप इसको बच्चों को ज़रूर बनाकर खिलाएँ और जिसमें आयरन की कमी हो, वो भी इसको अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें, क्योंकि पालक में आयरन होता है और हो सके तो आपके पास लोहे की कढ़ाई हो तो आप उसमें बनाएँ और भी अच्छा रहेगा। तो अभी जो मूंग दाल हमारी हो गई थी बॉईल, अब उसे हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। तो अगर आपको जैसी गाढ़ापन पसंद हो उस हिसाब से इसमें पानी ऐड कर लें। मुझे थोड़ा थिक लग रही थी, इसलिए मैंने थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया। बस अब इसको हम ऐसे चलाते रहेंगे बीच बीच में, इसको थोड़ा पकने देंगे। तो हो गई हमारी मूंग दाल पालक की रेसिपी तैयार। तो आप इसको चाहे चावल के साथ खाएँ, चाहे रोटी के साथ सर्व करें, कैसे भी सर्व करें। और वीडियो पसंद आए तो शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अब इसमें हम एक लगा देते हैं तड़का, इससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। घी ले लेंगे हम एक चम्मच, इसमें जीरा डाल देंगे और थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च का पाउडर। आप चाहें तो इस टाइम पर इसमें थोड़ा सा लहसुन और अदरक भी डाल सकते हैं, अगर आपको पसंद है तो। तो ये हमारा तड़का हो गया है तैयार। बस इसमें थोड़ी सी और दाल डाल के घुमा कर इसको डाल देंगे और तैयार है आपकी रेसिपी। इसको बनाइए, खाइए और वीडियो को शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं ऐसी एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.